आजकल आप लोग जानते होंगे कि हिर्दय संबंदी और स्वांस संबंदी रोग बहुत बढ़ गए हैं तो हमने सोचा कि आज हिर्दय की दूरुबलता को और स्वांस रोगों को निराकरण के लिए ऐसे साधान पौधे का जिसको देखने में तो साधान हो सकता है साधान पत और विशेज गुणकारी है इसके अंदर बहुत सारे केमिकल कॉंस्टेंट और मिंडल्स पाय जाते हैं इसके अंदर वोलेटाइल भी होता है पहली टॉरिन और एनसाइकलिन नाम के दो एलकॉलाइड भी होते हैं इसके अलावा इसमें अलमुनियम आयरन पोटासियम केल्सिम और केल्सिम भी पाया जाता है अब हम अगर इसकी ज्यादा देर ना लगाती वे गुणों की चर्चा करें तो ज्यादा अच्छा होगा यह हिर्दय की दूरबलता को दूर करने के लिए विशेज कारें माता है ब्लॉक्ड आर्ट्री में भी हेल्प करता है आपने अरजं का तो नाम सोना होगा लेकिन अरजं के साथ अगर 200 मिली गराम इसके पाउड़र बिला दिया जाये तो यह सुनेपर सूहगर जैसा को जाता है रदय के दूरबलता को 400 मिलीže राम पाउड़र बनाकर दूर के साथ सेवन करना चाहिए CRT का माताओं बेहनों में बहुत कॉमन प्रब्लम हो गई है इसके लिए इसका महीन चुन बना लिए पूरे प्लांट का महीन चुन बना के और अक्रोट के तेल के साथ इसका मालिस करना चाहिए विशेशलाब करता है एक सब्ते के अंदर इसका चमत करे प्रभाव आपको देखने को मिल जाएगा स्वांस रोगों में आप क्या कर सकते हैं दो से चार ग्राम सहध के साथ चाटिए विशेशलाब करता है कई बार क्या होता है कि वात के प्रकौप के करण या तो बहुत ज़्यादा नीद आती है या फिर नीद नहीं आती है ऐसे किसमें आप क्या करें कि इसके पत्र और इसके जो फूल आप देख रहे हैं पिले उसको मुह में रख लीजे एक सब्सक्राइब बाद आपकी देरे-देरे कम होने लग जाएगी और आपको अच्छी नहीं आने लग जाएगी कई बार क्या होता है कि छोट छोटे बच्चे होते हैं तो उनकी जीव बहुत भारी होती है जिससे उनको बोलने में समस्या आती है और तुतलाते हैं वो जिसको जीवा जाड़े भी कहते हैं तो ऐसे बच्चों को 200 मिलिग्राम इसका पाउडर सहथ के साथ चटाना चाहिए द संक फुस्भी का चुन बना कर सिवन कर सकते हैं और यिए में मोरी बढ़ाने के साथ साथ एपिलप्ज की समस्या करता है हमोपेथी में इसका मदर टिंग्चर बनाया जाता है और आयूरुवेद में यूनानी शिद्धा, سब्स एसका खूबeth क्या जाता है पस्वों के चिकितसा के लिए गाओ भरने के लिए इसका पाउडर तिल के तेल में मिलाकर गाओ पे लगाते हैं महां भी ये विशेस लाब करता है दातों में दर्द हो तो इसका ये फूल और पत्र चबा कर दांतों के बीच में रख लीजे दातों का दर्द एक दम ठीक हो जाता है बहुत जल्दी ठीक हो जाता है मुत्र अस्मरी हो अगर किड्नी स्टॉन वगेरा की समश्या हो तो इसके साथ हमें गोखरू पिपली निर्गुंडी और छोटी इलाइची बनाकर कौत पना लेना चाहिए और देपने दो से तीन भार देना चाहिए बहुत कुणकारी एक प्लांट होता है आम तोर से यह है कहीं भी देखने को आपको मिल जाएगा लेकिन गुणों की जानकरी ना होने के कारण हम उसके औस दिये गुणों को अच्छे से एक्स्प्लोर नहीं कर पा रहे हैं तब आप आगे से कर सकते हैं फिर होंगा एक नई प्लांट के साथ तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद प्रणाओं